हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं vishvaa। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft Word 2019 में Shrink to Fit ऑप्शन का इस्तेमाल हम कैसे करते हैं। बहुत ही आसान से स्टेप्स में समझेंगे। उससे पहले हम ये जानते हैं कि Shrink to Fit ऑप्शन होता क्या है, क्यों इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर दो पेज आपको दिख रहा है, पहले पेज में कुछ मैटर है और दूसरे पेज में थोड़ा सा मैटर है। तो अगर हम ये चाहते हैं कि जो दूसरे पेज का ये जो मैटर है ये पहले पेज में जो है वो एडजस्ट हो जाए, तो इसके लिए हम यूज करते हैं Shrink to Fit ऑप्शन का। ठीक है, अब जान लेते हैं कि इसको यूज कैसे करते हैं। अब देखिए ये होता है क्विक एक्सेस टूल बार में, लेकिन इसको ये बाय डिफॉल्ट आपको नहीं दिया होता है, इसको आपको ऐड करना होता है। ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर ये क्विक एक्सेस टूल बार है, यहाँ पर इसको हम ऐड करेंगे तो यहाँ पर ये दिखाने लगेगा। ठीक है, तो ऐड कैसे करते हैं, दो तरीके हैं। पहला तो यहाँ पर ये देखिए क्विक एक्सेस टूल बार का ये ड्रॉप डाउन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करिए और यहाँ से मोर कमांड पे जा करके आप ऐड कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर देखिए फाइल टैब दिया हुआ है, ठीक है, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद नीचे ऑप्शंस का ऑप्शंस दिया हुआ है, इस पर क्लिक करिए तो वर्ड ऑप्शन का ही देखिए एक छोटा सा विंडो यहाँ पर ओपन हो जाता है। ये रहा वर्ड ऑप्शन। अब यहाँ पर हमको जाना है क्विक एक्सेस टूल बार, ये रहा क्विक एक्सेस टूल बार, इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद राइट साइड में यहाँ देखिए पॉपुलर कमांड आपको दिख रहा है, इसके बगल में ड्रॉप डाउन है, इस पर क्लिक करिए और यहाँ से ऑल कमांड पे क्लिक कर दीजिए। तो जब आप ऑल कमांड पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर सारे कमांड आ जाएंगे। अब हमको यहाँ पर अल्फाबेटिकली एस सर्च करना है। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो स्क्रॉल करने का बटन दिया हुआ है, इसको यहाँ से पकड़ करके नीचे की तरफ स्क्रॉल करिए और एस तक हमें जाना है। ठीक है, ये देखिए एस शुरू हो गया और यहाँ पर देखिए हमें श्रिंक ऑप्शन सर्च करना है। ठीक है, तो देखिए वो Shrink to Fit ऑप्शन के नाम से नहीं होगा, वो श्रिंक वन पेज के नाम से होगा, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, ये देखिए ये आ गया श्रिंक वन पेज। ठीक है, ये रहा श्रिंक वन पेज, इसको सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ से ऐड बटन पे क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही आप ऐड बटन ऐड बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर ये आ गया श्रिंक वन पेज, यहाँ पर ऐड हो गया। ठीक है, ये customise quick access tool bar में यहाँ पर ये ऐड हो गया। लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा कि नीचे से ओके बटन पे क्लिक करना ना भूलिएगा, अदरवाइज वहां पे क्विक एक्सेस टूल बार में नहीं शो करेगा। ठीक है, ये रहा ओके बटन, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर आ गया Shrink to Fit. अब यहाँ पर ये जब हम कर्सर यहाँ ले जा रहे हैं तो देखिए Shrink to Fit यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है। अब बहुत सिंपल है, पहले पेज पे अपना कर्सर रखिए, उसके बाद यहाँ पर Shrink to Fit ऑप्शन पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो आप देखिएगा क्या होता है। ये देखिए जो दूसरे पेज का मैटर था वो यहाँ पर एडजस्ट हो गया।